तो आज के वीडियो में दोस्तों मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपना भूला हुआ Gmail ka password देख सकते हो, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो अपना Gmail ka password भूल जाते हैं एंड उनको वो पासवर्ड नहीं मिलता कभी भी। तो वहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम आ जाती है। तो आज का वीडियो आप एंड तक देख लीजिए, यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसे आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हो तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। एंड अभी दोस्तों आपको यहाँ पर राइट हैंड साइड में एक थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपने यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग में चले जाना है, ठीक है, फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको ध्यान रखना है कि आपका जो गूगल अकाउंट है वो यहाँ पर साइन इन होना चाहिए आपके फ़ोन में, ठीक है। एंड यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा पासवर्ड मैनेजर का, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी पासवर्ड आज तक आपने लगाए हैं वो सभी के सभी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आप लोग यहाँ पर देख पाओगे। एंड यहाँ पर google ka password आपने कैसे देखना है तो उसके लिए आप यहाँ पर सर्च बॉक्स मिल रहा है, आपको यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप लिख देंगे Google, G double O G L E. Google लिखने के बाद आपके पास ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, आपने यहाँ पर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर अपना फ़ोन का पैटर्न पिन वगैरह कुछ भी यहाँ पर डाल देना है। डालने के बाद दोस्तों आपको जो है आपका गूगल अकाउंट के पासवर्ड यहाँ पर मिल जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों अगर आप क्लिक करोगे तो आपको अपना google ka password मिल जाएगा। एंड यहाँ पर क्लिक करके आप इसे कॉपी भी कर सकते हो। गूगल अकाउंट, जीमेल का जो भी है सभी के सभी पासवर्ड आपको यहाँ पर ही देखने को मिल जाएंगे। अगर इस तरह से आपको कोई और भी पासवर्ड भूल चुके हो तो वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे सभी के सभी पासवर्ड। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।